आज हम पढ़ेंगे subject advance workshop techniques mechanical automobile 306 MA 306। इसकी यूनिट है हमारी फर्स्ट जो है metal cutting saw. Metal cutting saw means धातु को काटने के लिए आरा। सा, सा मतलब हेक्सा जो होती है उसको बोलते हैं हम आरा। फर्स्ट आता है कि सेविंग मशीन बोलते किसे हैं, कितने प्रकार की होती है और किस तरीके से वो कटिंग करती है। तो सबसे पहले इसकी परिभाषा पे आते हैं। तो परिभाषा देखिए, जैसा कि लिखा हुआ है, sewing machine a process in which a narrow slit is cut into the work by a tool called saw. That means एक क्रिया जिसके अंदर एक हल्की सी दरार, स्लिट मतलब जगह बनाई जाती है, is cut into the work, जो वर्क पीस है उसके बीच में एक जगह बनाई जाती है और जिसकी मदद से बनाई जाती है उस औजार का नाम होता है शाह। ठीक है, और शाह की वजह से जो क्रिया की जाती है उसको बोलते हैं शाविंग। यानी शाविंग क्या हो गई, एक वर्क पीस के बीच में एक शाह यानी आरी जो है उसकी मदद से एक बीच में एक स्लिट, एक जगह बहुत बारीक नैरो में तो बनाना, वो क्या कहलाती है, शाइंग प्रोसेस। ठीक है, इसके अंदर consist of a series of narrow spaced teeth. इस ये जो शाह है, जो आरी है, वो किससे बनी होती है, छोटे छोटे दांते होते हैं, टीथ होते हैं, जिनके बीच में बहुत कम गैप होता है। यानी एक सीरीज होती है पूरी टीथ की, जि-, जो जिन टीथों के बीच में एक ना बहुत कम जगह होती है। ठीक है, देखिए इसके जो फ़ायदे हैं और यूजेस हैं। Tooth removes small amount of material, यानी हर एक जो टूथ है यानी जो दाता है उस आरी का, वो क्या करेगा, उसके ऊपर उसको रिमूव करना, थोड़ा मटेरियल रिमूव करना है उसे, इसका मतलब उसके ऊपर जो फोर्सेस हैं वो भी कम लगेंगे। फोर्सेस कम लगेंगे तो ब्लेड जो है वो कम गर्म होगी, यानी उसका टेम्परेचर जो है वो लो रहेगा, हमें कूलिंग मीडियम की रिक्वायरमेंट नहीं पड़ेगी। ठीक है, यानी हर एक टीथ के ऊपर लोड थोड़ा थोड़ा आता है। जैसे हमारे लेथ वगैरह है, मिलिंग मशीन है, इनके ऊपर जो है हम डेप्थ ज़्यादा रखते हैं, इसके अंदर हम डेप्थ कम रखते हैं। कुछ बहुत सारे बेनिफिट्स इसके अंदर है।
सेकंड देखिए, टूथ फॉर्म से चिप्स प्रोग्रेसिवली, यानी लगातार जो है एक टीथ काटेगा, फिर नेक्स्ट टीथ काटेगा, फिर नेक्स्ट टीथ काटेगा, और इस तरीके से क्या है, हमें लगातार जो है टीथ्स जो है वो चिप्स काट काट के रिमूव करते रहेंगे। ठीक है, chip are contained between tooth. Chips को जैसे ड्रिल के अंदर जो फ्लूइड्स होते हैं इसके अंदर भी हम चिप काटेंगे तो उसे जगह चाहिए, और जगह कहाँ है, टीथ के बीच में जो स्पेस है वो ही जगह किसके लिए काम आएगी, चिप्स के लिए काम आएगी। वो चिप्स उसमें स्टोर हो जाती है और जब आरी आगे की तरफ निकल जाती है तो चिप्स आगे की तरफ गिर जाती हैं, और जब पीछे की तरफ आती हैं तो पीछे की तरफ बची हुई पीछे की तरफ गिर जाती है। हमेशा याद रखिएगा, कटिंग स्ट्रोक आगे की तरफ जाते हुए होता है, रिटर्न स्ट्रोक पीछे आते हुए, आते हुए। ठीक है, नेक्स्ट ये जो है use for metallic and non metallic both, यानी जो हम शेविंग मशीन्स हैं वो धा, धातु और अधातु दोनों के लिए ही यूज़ कर सकते हैं। यानी इसका एक यूज़ आ गया कि ये धातु और अधातु दोनों के लिए यूज़ होता है। यानी हमें कोई धातु काटनी है या फिर लकड़ी वगैरह काटनी है तो हम वहाँ भी हमारी आरा का इस्तेमाल कर सकते हैं। मोस्ट इकोनॉमिकल कटिंग प्रोसेस, यानी सबसे किफ़ायती कटिंग प्रोसेस है। यानी आपको एक पीस को दो हिस्सों में काटना है तो अगर आप आरा से काट रहे हैं तो इसका मतलब आप सबसे सस्ते में उस पीस को काट सकते हैं। अदरवाइज़ आप किसी अगर बड़ी मशीन का इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसकी जो कॉस्ट है, जो लागत है, वो कहीं ज़्यादा आ जाएगी। ठीक है, नेक्स्ट है use to separate a work part into two pieces, यानी वो हम पहले ही बोल चुके हैं कि जो वर्क पीस है, जो हमारी आरा है यानी शाह है, वो किस लिए काम आ रही है, उसके दो हिस्से करने के लिए, यानी उसको दो पीसेस में सेपरेट करने के लिए। ठीक है, इसका जो प्रिंसिपल है वो क्या है, work held stationary and saw blade moves, यानी जो हमारा पीस है जिसे हमें काटना है उसे तो हमें मशीन वाइज में या फिर किसी जा में उसे जकड़ना पड़ेगा, यानी वो स्टेशनरी रहेगा, यानी रुका हुआ रहेगा। ठीक है, और जो शाह ब्लेड हैं वो मूव करेंगी आगे और पीछे, यानी शाह ब्लेड का मोशन हो जाएगा रेसिप्रोकेटिंग और जो वर्क है वो हो जाएगा स्टेशनरी वर्क पीस। ठीक है, तो ये हमारे उसके कुछ यूजेस और उनके जो प्रिंसिपल है।
आगे देखिए कि टाइप्स ऑफ शाइंग मशीन्स, देखिए उनको एक तो मोशन के हिसाब से भी कर सकते हैं, पावर के हिसाब से भी कर सकते हैं, उनकी शेप्स के हिसाब से भी कर सकते हैं, उनकी ब्लेड्स के हिसाब से भी कर सकते हैं। तो फर्स्ट जो है रेसिप्रोकेटिंग शा, यानी जिनमें जो ब्लेड है वो स्ट्रेट रहेगी और वो आगे पीछे की तरफ चलेगी, तो उन शा को कौन सा बोलते हैं, रेसिप्रोकेटिंग शा। सेकंड है बैंड शा। उन फर्स्ट जो है रेसिप्रोकेटिंग शा है उसके दो होते हैं, मैनुअल जो नॉर्मली हम यूज़ करते हैं वर्कशॉप के अंदर बच्चे, जो हैंड ऑपरेटेड होती है, बच्चे अपने हाथ से चलाते हैं, उनको बोलते हैं मैनुअल हेक्सा। दूसरी होती है पावर हेक्सा, जो हम मशीन शॉप्स वगैरह के अंदर यूज़ करते हैं जब हमारे जो वर्क पीस होते हैं वो ज़्यादा हैवी हों, उनकी कटिंग के लिए हम पावर हेक्सा का यूज़ करते हैं, यानी हेक्सा को एक पावर दी जाती है मोटर के द्वारा और वो पावर हेक्सा कहलाती है। देखिए जैसे आपको डायग्राम भी दिखाते हैं, ये डायग्राम जो है आप देख पा रहे हैं, ये नॉर्मली हेक्सा है, इसमें पावर ड्राइव है, अगर पावर ड्राइव है तो ये पावर हेक्सा बन गई, ठीक है। ऊपर क्या होगा, ब्लेड फ्रेम होगा, नीचे जो है शाह ब्लेड है, यानी जो आरी है, आरी की पत्ती है, ठीक है। और नीचे ये जो आप ब्लू कलर में देख पा रहे हैं ये वर्क पीस है, और नीचे जो है वर्क टेबल है जिसमें इस वर्क पीस को होल्ड किया हुआ है, पकड़ा हुआ है, ठीक है। जब ये आगे की तरफ जाएगी तो इसका कटिंग स्ट्रोक लिखा हुआ है, और वापस आएगी तो ये रिटर्निंग स्ट्रोक होगा। देखिए जब आप एक बार काट देंगे तो फिर उसको वापस नीचे की तरफ और डेप्थ में जाना है, तो उसे क्या चाहिए, रिक्वायरमेंट होगी फीड। फीड जो है ये पावर हेक्सा जो है वो लेती है इसके खुद के वेट की वजह से। जो ब्लेड फ्रेम है ये मेटेलिक होता है कास्ट आयरन का, और इसका खुद का जो वेट होता है जिस उसी के कारण ये ऑटोमेटिकली नीचे की तरफ इतना लोड लेती है और फीड ऑटोमेटिकली हो जाती है, ठीक है। और अगर ये पावर ड्राइव ना हो तो ये नॉर्मली हमारी मैनुअल हेक्सा हो जाती है, जो नॉर्मली बच्चे वर्कशॉप के अंदर यूज़ करते हैं। आप इसकी ब्लेड को देखिए, ब्लेड कैसी है, स्ट्रेट ब्लेड है, यानी सीधी ब्लेड है, ठीक है। तो ये हेक्सा जो होती है रेसिप्रोकेटिंग हेक्सा, यानी इसका मोशन देखिए, ब्लेड आगे जाएगी then वापस आएगी, ठीक है। तो इसका मोशन हो गया रेसिप्रोकेटिंग। और रेसिप्रोकेटिंग मोशन होता है उसके हमने दो बताए थे, मैनुअल हेक्सा और पावर हेक्सा। अगर इसके अंदर मोटर से पावर दी जा रही है तो ये पावर हेक्सा, अदरवाइज इसको मैनुअली अगर छात्र अपने हाथों से चला रहा है या कोई भी इंसान इसको अपने हाथों से चला रहा है तो मैनुअल हेक्सा कहलाएगी, ठीक है।
नेक्स्ट देखिए, सेकंड होती है बैंड शा। ये इसके बहुत सारे वो होते हैं बैंड शा, जैसे नाम से ही पता लग रहा है कि बैंड होगा, जो आरी होगी, आरी वो बैंड होगी, बैंड मतलब मुड़ी हुई होगी, ठीक है। उसमें वर्टिकल कट ऑफ भी हो सकती है, हॉरिजॉन्टल कट ऑफ भी हो सकती है, कॉम्बिनेशन कट ऑफ भी हो सकती है, कंटूर भी हो सकती है। डिपेंड करता है हमारी ज़रूरत पर कि जैसी हमारी ज़रूरत होगी वैसी हम उसको परचेज करते हैं। देखिए फर्स्ट वर्टिकल, जैसे कि आप नॉर्मली आप इनको देखेंगे, आप इनको देखेंगे लकड़ी के काम में इसको इस्तेमाल किया जाता है। ये देखिए इसके अंदर ऊपर दोनों पुली हैं, इसमें पुली मैकेनिज्म से इसको चलाया जाता है। ब्लेड के एक तरफ टीथ होते हैं, दांते होते हैं और एक साइड नहीं होते हैं, ठीक है। देख पा रहे हैं आप ब्लेड की डायरेक्शन नीचे की तरफ आ रही है, उधर ऊपर की तरफ जा रही है। दोनों साइड पुली लगी हुई हैं, एक ड्राइवर है पुली और एक ड्राइवन पुली है, ठीक है। और ब्लू कलर का जो है वो हमारा वर्क पीस है, जो नॉर्मली उसको नीचे क्या है, इसमें वर्क पीस को होल्ड नहीं किया जाएगा, इसमें जो ब्लेड है उसकी पोजीशन फिक्स रहेगी और जो वर्क पीस है वो मूवेबल होगा, ठीक है। यानी जो हमारी रेसिप्रोकेटिंग हेक्सा है उसके मुकाबले जो हमारी बैंड शा है उसमें क्या अंतर है, उस जो हमारी रेसिप्रोकेटिंग है उसके अंदर जो है ब्लेड मूवमेंट करती है और वर्क पीस जो है वो स्थिर होता है, यानी स्टेशनरी होता है। परंतु जो हमारी बैंड शा है उसके अंदर हमारी ब्लेड जो है वो स्टेशनरी, स्टेशनरी मतलब उसका जो मोशन है वो एक ही जगह होगा, ठीक है। यानी उसका और जो वर्क पीस है उसको हम फीड देंगे और वर्क पीस में जितनी कटिंग होती रहेगी वो किस पे होगी, वर्क पीस पे ही होगी, परंतु वर्क पीस के मूवमेंट की वजह से होगी, मोशन की वजह से होगी। और वर्क पीस को होल्ड किस पे किया जाएगा, रोका किस पे जाएगा, वर्क टेबल के ऊपर, ठीक है। तो ये समझ में आया कि इसमें जो पुली मैकेनिज्म है, पुली ही जो ब्लेड है उसको घुमाती है। इसमें एक चीज़ और होती है कि जो ब्लेड है वो एंडलेस होती है, यानी जॉइंटलेस। जो बैंड शा होती है उसकी जो ब्लेड्स होती हैं उनके अंदर जॉइंट नहीं होता है, ठीक है। और ये बैंड होती है, यानी सर्कुलर होती है, मतलब एक स्ट्रेट, मतलब दो पुलीज के ऊपर से जैसे बेल्ट होती है उस तरीके से ये घूम के और फिर ये कटिंग करती है, ठीक है। इसमें भी ब्लेड के एक ही साइड दांते होते हैं, एक साइड दांते नहीं होते हैं, ठीक है। दांते उसी प्रकार के होते हैं जैसे हमारे रेसिप्रोकेटिव में है, देखिए, ठीक है। और वो एक साइड इंक्लाइंड होते हैं, वो आगे कॉन्सेप्ट बताएंगे आपको कि क्यों होते हैं। नेक्स्ट होती है, इसमें देखो अगर ब्लेड वर्टिकली चल रही है तो वर्टिकल होगी, हॉरिजॉन्टल है तो ये हॉरिजॉन्टल बैंडशा कहलाएगी।
और तीसरा होता है कॉम्बिनेशन कट ऑफ एंड, यानी वर्टिकल भी हो, हॉरिजॉन्टल भी हो और काउंटर भी हो। यानी कई बार ऐसी नीड हो जाती है कि हमें इंक्लाइन घुमा के ब्लेड को चलाना है, ठीक है, वर्टिकल भी घुमाना है और हॉरिजॉन्टल भी घुमाना होता है कई बार डेकोरेटिव पीसेस को बनाने के लिए, तो वहाँ पे हम उनका इस्तेमाल करते हैं। थर्ड होती है हमारी सर्कुलर शा। देखिए सर्कुलर शा भी बहुत सारे प्रकार की होती हैं, cold saw, abrasive disc, steel friction disc, ठीक है। देखिए इसका थोड़ा सा आपको बताते हैं। नॉर्मली आजकल इसका इस्तेमाल किया जा रहा है, जैसे आप कभी किसी स्टील रॉड वाले यानी सरिये काटने वाले को देखोगे, कभी किसी मेटल काटने वाले को देखोगे जिसकी थिकनेस मेटल की कम हो, तो वहाँ पे ये सर्कुलर शा का इस्तेमाल किया जाता है। इसमें जो आप देख पा रहे हैं इसकी शेप जो है सर्कुलर है, ठीक है, शाह की, यानी ब्लेड जो है वो कैसी है, शाह ब्लेड सर्कुलर। इसका स्पीड मोशन देखिए एक साइड हो रहा है, यानी इसको पावर दी जाती है मोटर के द्वारा और बहुत काफ़ी आरपीएम पे ये वर्क करती है। नीचे वर्क टेबल है, वर्क टेबल के ऊपर वर्क पीस को रखा जाता है और उसको फीड दी जाती है, यानी जो ऊपर सर्कुलर डिस्क है उसकी पोजीशन फिर फिक्स हो गई और फीड किसको दी जाएगी, वर्क पीस को दी जाएगी। और नॉर्मली आजकल क्योंकि ये पोर्टेबल है, ठीक है, एक जगह से दूसरी जगह ले जाया जा सकता है इसको आसानी से, साथ में लाइट इन वेट है यानी वजन भी कम है, ठीक है, इजी टू यूज़ है, तो इसको metal as well as wood, लकड़ी काटने के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। अब बात करते हैं रेसिप्रोकेटिंग शाह। जैसा कि हमने आपको बताया था रेसिप्रोकेटिंग शाह, देखिए ये हमारी नॉर्मली वर्कशॉप में मिलती हैं। पावर हेक्सा का डायग्राम है, इसमें पावर पीछे मोटर नहीं लगी हुई है, बाकी इसमें मोटर लगती है नीचे, और जिसके कारण इसको पावर हेक्सा बोलते हैं, ठीक है। अब देखिए इसमें क्या क्या है। मैनुअल हेक्सा जो होगी वो ऑपरेटेड होगी मैनुअली, मोशन रेसिप्रोकेटिंग होगा परंतु मैन उसे ऑपरेट करेगा मैनुअली, ठीक है। Suitable only for small works. जो मैनुअल हेक्सा होती है वो नॉर्मली किस काम आती है कि जो छोटे वर्क पीस होते हैं जिनमें थिकनेस कम होती है, वहाँ पे हम नॉर्मली हैंड हेक्सा का इस्तेमाल करते हैं। नॉर्मली आप हाउस होल्ड हाउसेज में देखोगे तो वहाँ पे भी मैनुअल हेक्सा का इस्तेमाल किया जाता है। सेकंड होती है पावर हेक्सा।
इसकी थोड़ी ब्लेड का साइज़ बड़ा हो जाता है, ठीक है। और ये mechanically reciprocate a large hacksaw blade, ये एक बड़ी यानी जो नॉर्मली हमारी मैनुअल हेक्सा होती है उसके मुकाबले इसकी ब्लेड चौड़ी होती है और लंबी होती है, ठीक है। और इसको मैकेनिकली यानी एक मशीन के द्वारा क्रैंक पे एसेंट्रिक करके एक लिंक प्रोवाइड किया जाता है, जिसके कारण जो ब्लेड फ्रेम है वो आगे पीछे चलता है, यानी मोशन रेसिप्रोकेटिंग लेता है और ब्लेड हमारी वर्क पीस को काटती है, ठीक है। तो इसमें खास बात क्या है कि मैकेनिकली रेसिप्रोकेटिंग एक लार्ज हेक्सा ब्लेड, एक बड़ी हेक्सा ब्लेड को मैकेनिकली रेसिप्रोकेट करवाता है, आगे पीछे करता है, ठीक है। This machine consist of a bed, इसमें नीचे का जो हिस्सा है इसको बेड बोलते हैं। ए वर्क होल्डिंग फ्रेम, उसके ऊपर आप जो देख पा रहे हैं कूलेंट की जो पाइप जहाँ पे जा रही है ये वर्क होल्डिंग फ्रेम होता है, जहाँ पे वर्क पीस को होल्ड किया जाता है, पकड़ा जाता है, ठीक है। ए पावर मैकेनिज्म, ठीक है, एक पावर मैकेनिज्म मतलब ये पीछे की जो तरफ आप जो पुली देख पा रहे हैं और बेल्ट देख पा रहे हैं, इनके बीच नीचे एक मोटर लगी होती है, वो उसकी पावर को और फ्रेम के रेसिप्रोकेटिंग मोशन में कन्वर्ट करवाने तक का जो मैकेनिज्म है वो सारा पावर मैकेनिज्म कहलाता है, ठीक है। एंड फीड मैकेनिज्म, फीड के लिए हम मैंने बताया था कि इसका जो फ्रेम होता है वो ऑलरेडी इतना वेट होता है उसके अंदर कि वो ऑटोमेटिकली नीचे की तरफ आता रहता है, ठीक है। वापस इसको रिटर्न करने के लिए इसके अंदर हाइड्रोलिक सिस्टम लगा होता है, जो इसको ऑटोमेटिकली एक सर्टेन डिस्टेंस के बाद आप उसको फिक्स कर देंगे तो वो क्या करेगा, उसको ऑटोमेटिक लिफ्ट कर देगा ऊपर की तरफ। इसमें two types crank driven and hydraulic driven होता है, ठीक है। यानी इसमें हाइड्रोलिक सिस्टम मैंने आपको बता दिया कि रिटर्न करने के लिए हाइड्रोलिक है और ड्राइव करने के लिए क्रैंक है, ठीक है। यानी उसको आगे पीछे करने के लिए तो क्रैंक है, बट उसको जब वो नीचे की तरफ आ जाएगा, पीस कट हो जाएगा, तो हम उसमें हाइड्रोलिक यूज़ करते हैं, हाइड्रोलिक प्रेशर, और वो ऑटोमेटिकली अप होने लग जाती है ब्लेड, ठीक है। Next, feed either by effect of force of gravity, ठीक है। जैसे मैंने कहा आपको कि जो फीड है यानी पीस कटता जाएगा और हम उसको नीचे की तरफ जो फीड है वो कैसे देंगे, ग्रेविटी से। ग्रेविटी मतलब फ्रेम में इतना वेट है ऑलरेडी कि ग्रेविटी की वजह से वो नीचे की तरफ क्या है, फोर्स एग्जर्ट करता है, ठीक है। Produce by the weight of saw, हमने जो पहले ही कह दिया कि जो है उसके वजन की वजह से होता है, which exerts a uniform pressure by और by weight clamped on the frame, यानी वो धीरे धीरे अपने आप, ऐसा नहीं होगा कि एकदम से ज़्यादा आएगा कभी या कम आएगा, ठीक है। यूनिफॉर्मली वो धीरे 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 आता रहेगा क्योंकि उसमें हाइड्रोलिक मैकेनिज्म भी लगा हुआ है, ठीक है।
तो वेट की वजह से क्या होगा, वो नीचे की तरफ आएगा। नेक्स्ट देखते हैं बैंड शा। जैसा कि आप पहले भी आपको एक्सप्लेन किया है, मोस्ट कॉमनली एनकाउंटर शाज, ठीक है, जैसा आपको डायग्राम में दिख रहा है, इसका भी एक, एक पूरा फ्रेम है, ऊपर पुली है, एक ड्राइवन पुली होती है और एक ड्राइवर पुली होती है। जैसे इसमें बोला है कि अपर व्हील है, एक लोअर व्हील है, दोनों व्हील्स के बीच में ब्लेड लगी हुई है, टेबल है, टेबल के ऊपर वर्क पीस को रखा जाता है, ठीक है, उसका कंट्रोल साइड के कॉलम है, उसके अंदर उसका कंट्रोल है, ब्लेड की जो स्पीड है सेलेक्ट करने के लिए कि उसको स्पीड ज़्यादा करनी है कम करनी है, वो सारा वो मैकेनिज्म भी उसके अंदर ऊपर है, अवेलेबल है, ठीक है। नॉर्मली ये वुडन के लिए काम आता है, लकड़ियाँ काटने के लिए काम आता है। द मोस्ट कॉमनली यूज्ड है ये। The blade is counter blade with a series of teeth ground into one edge of its periphery. जैसे कि हमने कहा था कि ब्लेड जो है उसके एक ही साइड में टीथ होंगे, वो सभी प्रकार के में यूज होता है, रेसिप्रोकेटिंग में भी और बैंड शाह में भी और सर्कुलर में भी, यानी एक ही साइड परिधि पे क्या होंगे, टीथ होंगे। Two large wheels are located at opposite end, हम पहले बता चुके हैं जी मैकेनिज्म है इसके अंदर, यानी दो व्हील होंगे, एक ऊपर होगा और एक नीचे, उनके ऊपर ही ब्लेड को चढ़ाया जाएगा। When the power is turned on, the wheel begins to rotate and cause a causing the saw blade to move. जब व्हील, दोनों व्हील्स के ऊपर ब्लेड को हमने पहले भी बोल दिया है आपको कि ब्लेड जो है वो व्हील्स के ऊपर चढ़ी हुई होती है और एक ड्राइवर पुल व्हील होता है और एक ड्राइवन व्हील होता है, जो चलाता है और एक चलता है, ठीक है। जब वो चलते हैं तो ब्लेड भी मूव करती है और जब ब्लेड मूव करती है तो कटिंग स्टार्ट हो जाती है। When the power is turn on, the driven wheels begin to rotate causing the saw blade to move. हम वही बोल चुके हैं कि ऑन करेंगे तो ड्राइवर मूव जो व्हील है वो ऑन हो जाएगा और रोटेट होने लग जाएगा। The continuous blade cuts constantly, जब ब्लेड मूवमेंट करेगी तो लगातार वो क्या करेगी, काटती रहेगी विद रिड्यूस शेविंग टाइम। इसके कारण क्या है कि जो कटिंग टाइम जो है वो इसमें कम लगता है, काफ़ी स्पीड से वर्क करती है ये मशीन, क्योंकि ब्लेड काफ़ी बड़ी है तो हीटिंग की प्रॉब्लम भी कम आती है इसमें, ठीक है। Blade on band saw cut more accurately than reciprocating hacksaw and build up less heat. जो हमने पहले अभी थोड़ी देर पहले बोला कि जो रेसिप्रोकेटिंग हेक्सा है उसके मुकाबले ये जो है ज़्यादा एक्यूरेसी से काटती है। और हमने कहा कि ब्लेड का साइज़ बहुत बड़ा होता है, ठीक है ना, हैंड हेक्सा और जो हमारी पावर हेक्सा है या रेसिप्रोकेटिंग हेक्सा है इनके मुकाबले में, इसलिए हीट जो है वो भी इसमें कम डेवलप होती है।
Using flexible band saw blade and simple flash welding equipments, ठीक है। नॉर्मली इसमें जो flexible band band saw blades use की जाती हैं और सिंपली उनको अगर जोड़ना होता है तो फ्लैश वेल्डिंग इक्विपमेंट से उसके जोड़ा भी जा सकता है। Which can weld the two end of the a strip. हमने कहा ना कि वो जॉइंटलेस बनाई जाती है, तभी तो वो दोनों पुलीज के ऊपर यानी व्हील्स के ऊपर घूमेगी, ठीक है। तो उसको फ्लैश वेल्डिंग के द्वारा जोड़ भी दिया जाता है। From a band of the desired length, जितनी हमें रिक्वायरमेंट होती है उसके हिसाब से हम उसे जोड़ लेते हैं, ठीक है। नेक्स्ट होता है हमारा सर्कुलर शाह। जैसा भी कि आप डायग्राम में देख पा रहे हैं, हम पहले भी इसको एक्सप्लेन कर चुके हैं। नीचे वर्क टेबल है, ऊपर हमारा शाह ब्लेड है जो सर्कुलर इन शेप है और स्पीड मोशन है उसका एक डायरेक्शन में एंटी क्लॉकवाइज, और फीड वर्क पीस को दी जाती है और जो हमारी शाह ब्लेड है उसका मोशन जो है वो फिक्स होता है, ठीक है। तो circular saw with metallic tooth blade design to cut metal, ठीक है। अब सर्कुलर शाह होती है, सर्कुलर मतलब गोल, मेटेलिक टूथ ब्लेड होती है उसकी, मेटेलिक ब्लेड होती है, जो डिपेंड करता है जिस मेटल को काटना उसके हिसाब से हम इस ब्लेड को डिज़ाइन करते हैं, यानी जो मेटल काटनी है उससे हार्डर मटेरियल की हम ब्लेड यूज़ करते हैं। Available in both portable and fixed type. हमने पहले भी कहा था आपको कि इसको एक जगह से दूसरी जगह भी ले जा सकते हैं और बड़े साइज़ में हो तो हम इसको एक जगह फिक्स भी रख सकते हैं। Heat generated transfer to chips created, जो हीट है जो जनरेट होगी वो जो चिप्स हैं उनके साथ चली जाएगी और चिप्स जो है ये काफ़ी दूर फेंकती है, इसलिए ओपन है ये machine. Blade and material remain cool, जिसके कारण दोनों ही चीज़ें ब्लेड और मटेरियल दोनों ही कूलिंग रहते हैं। सॉलिड एच एस एस और tungsten carbide tipped, reshapeable circular saw blade. इसके अंदर जो ब्लेड्स होती हैं वो नॉर्मली या तो एच एस एस की बनी होती हैं, टंगस्टन कार्बाइड टिप्स की बनी होती हैं, यानी उनकी टिप्स पे कार्बाइड की छोटे छोटे ब्लेड्स लगी होती हैं, ठीक है। And electric motor and gear reduction unit to reduce the saw blades rotational speed while maintaining constant torque. इसके अंदर इलेक्ट्रिक मोटर होती है, हमने पहले भी कहा था पावर, और अगर आप इसकी स्पीड को कम ज़्यादा करना चाहते हैं तो इसमें गियर रिडक्शन यूनिट भी लगी होती है। वो डिपेंड करता है कि आपको कितनी स्पीड चाहिए, तो उसको स्पीड के हिसाब से वो फ्लक्चुएशन उसमें ला देता है। इसके अंदर फीड मैकेनिकली दी जाती है, यानी एक आदमी हैंड ऑपरेटेड होती है फीड, ठीक है। वो डिपेंड करता है कि आप किस टाइप की कटिंग करना चाहते हो, मटेरियल जो है वो किस टाइप का है। अगर वो ज़्यादा हार्डर मटेरियल है तो जो फीड है वो धीरे धीरे दी जाती है, अगर सॉफ्टर मटेरियल होता है तो फीड को बढ़ा दिया जाता है, वो ये मैनुअली ऑपरेटेड होता है।
Capable of machining most ferrous and non ferrous. ये मेटेलिक यानी लोहे और जो अलोहे होते हैं यानी सभी धातुओं के लिए इसे नॉर्मली यूज़ किया जाता है। मिनिमम जो है बर प्रोडक्शन होता है। बर होता है जैसे जो जब चिप्स का साइज़ छोटा हो जाता है, छोटे छोटे चिप्स निकलते हैं, जब हम आरी से काटते हैं तो बहुत बारीक बारीक निकलते हैं, और जब वो छोटे साइज़ के चिप्स होते हैं तो उनको हम बर बोलते हैं, ठीक है। फीवर स्पार्क्स यानी जो चिंगारियाँ होती है वो भी बहुत कम होती हैं। Less discolouration and no dust, किसी भी प्रकार की डस्ट और डिस्कलरेशन नहीं होता है, यानी होता है पर बहुत कम होता है। लो ब्लेड स्पीड, ब्लेड की स्पीड जो होती है बहुत कम होती है, जिसके कारण कर्ल्ड मेटल चिप्स बनाती है ये, और फाइन डस्ट बनाती है बहुत बारीक, जिसके कारण जैसे जो इसको ऑपरेट कर रहा है उसकी हेल्थ पर नेगेटिव इफेक्ट नहीं डालती है। Then they cooler do not affect the heat treatment of the work, यानी जो वर्क पीस है उसको नॉर्मली जब इस तरीके से ये काटती है तो जिसके कारण उसकी जो मैकेनिकल प्रॉपर्टीज़ हैं वो चेंज नहीं होती हैं, ठीक है। और हमें उसके बाद हीट ट्रीटमेंट या पहले जो हीट ट्रीटमेंट किए हैं उनकी प्रॉपर्टीज़ को जब चेंज नहीं करोगे तो हमें नीड नहीं होगी उसके ऊपर दोबारा हीट ट्रीटमेंट करने की, और मोर एक्यूरेटी एक्यूरेटी से एक्यूरेसी से ही काटता है। Offer some advantages over bandsaw. Bandsaw से इसमें बहुत सारी है ना एडवांटेजेस हैं, हम पहले भी बोल चुके हैं। स्मूथ सरफेस बनाती हैं, ठीक है, यानी फिनिशिंग बहुत अच्छी आती है। लिटिल ब्लेड है इसके अंदर, छोटी ब्लेड है। वॉकिंग और फ्लेक्सिंग फ्लेक्सिबिलिटी है उसके अंदर, and ability to cut thin section, इसमें एबिलिटी भी है कि कम मोटाई के जो पी सेक्शंस है उनको भी काट सकती है। और ख़ास बात क्या है कि लेस टूथ डैमेज, जो इसके टीथ हैं उनको कम डैमेज करती है, ठीक है। आगे हम पढ़ेंगे शाह के जो ऑपरेशंस हैं, उनके यूजेस हैं और उनकी करेक्टरिस्टिक्स नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। Thank you.